राधे राधे दोस्तों। दोस्तों, मोक्षदा एकादशी इस बार तीन दिसंबर दिन शनिवार को है। इस दिन भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी का पूजन कर व्रत करने से सुखमय जीवन व्यतीत कर अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान विष्णु का पूजन करने से कष्टों से छुटकारा मिलता है और मनचाहा वरदान प्राप्त होता है। मोक्षदा एकादशी को बहुत खास माना जाता है। आज हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे आप एकादशी की रात को अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाएंगे। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर में धन के भंडार भर जाएंगे। दोस्तों, भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी से मनचाहा वरदान प्राप्त करने के लिए आपको सिर्फ पांच तुलसी के पत्ते चाहिए, लेकिन ध्यान रखें एकादशी के दिन तुलसी के पत्ते ना तोड़ें। तुलसी के पौधे के पास अपने आप जो पत्ते गिरे हुए हों, आप उनमें से पांच पत्तों को उठा लें, या फिर आपने अपने मंदिर में भगवान विष्णु जी को तुलसी के जो पत्ते अर्पित किए हों, उन पत्तों में से आप पांच तुलसी के पत्ते उठा लें। तुलसी के पत्ते कभी बासी नहीं होते। अगर पत्ता सूख भी गया है तब भी वह खराब नहीं होता, इसलिए आप पुराने पांच तुलसी के पत्ते ले लें और इन्हें पानी से धो लें और इन तुलसी के पत्तों को आप अपने पास रखें और रात को जब आप सोने जाएं तो इन पांचों तुलसी के पत्तों को आप अपने तकिए के नीचे रख दें। अब इस तकिए पर सिर रखकर आपको सोना है। ध्यान रखें, सोने से पहले आप भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें और मन ही मन ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का थोड़ी देर जाप करें। जाप करने के पश्चात आप की जो भी मनोकामना है वह आप मन ही मन भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी के सामने कहें और अपनी मनोकामना पूर्ण करने की प्रार्थना करें। और फिर आप सो जाएं और अगले दिन सुबह उठकर स्नान करने के बाद इन पांचों तुलसी के पत्तों को आप अपने तकिए के नीचे से उठा लें और शुद्ध बहते हुए जल में इन्हें बहा दें। वैसे आजकल घर से बाहर जाना सेफ नहीं है, तो इसलिए आप इन्हें जल में ना बहाएं और तुलसी के पौधे की ही मिट्टी में या फिर किसी भी और पौधे की मिट्टी में आप इन पांचों पत्तों को दबा दें। ऐसा करने से भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी की कृपा से मनोकामना जल्द ही पूर्ण हो जाती है। अगर आपके घर में तुलसी माता है तो रविवार के दिन को छोड़कर बाकी सभी दिन आप तुलसी माता का पूजन अवश्य करें। ऐसा करने से सारे कष्ट दूर होते हैं और सुख शांति आती है। रोजाना तुलसी जी के पास दीपक जलाने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, जीवन में खुशियां आती हैं। इसलिए आपके घर में अगर तुलसी माँ है तो आप तुलसी माँ का पूजन अवश्य करें। दोस्तों, तुलसी जी बहुत ही पवित्र और पूजनीय होती हैं, इसलिए पीरियड के दौरान महिलाएं भूलकर भी यह उपाय ना करें और ना ही तुलसी जी का स्पर्श करें, ना ही उनका पूजन करें।
उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय और जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और और भी यूजफुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe. जल्द ही मिलते हैं एक और नई यूजफुल वीडियो के साथ।